नमस्कार, मैं हूं अनुराग श्रीवास्तव। मध्य प्रदेश में सबसे बड़े नर्सिंग कॉलेज घोटाले मामले की जांच कर रही CBI टीम खुद जांच के दायरे में आ गई है। राहुल राज नाम के अधिकारी, जिनके पास नर्सिंग कॉलेज घोटाले मामले की जांच का जिम्मा था, उस अधिकारी को CBI दिल्ली की विजिलेंस टीम ने रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों पकड़ा है। राहुल राज के पास से आठ लाख नकद और सोने के बिस्किट बरामद हुए हैं। राहुल राज के अलावा चार अन्य लोगों को भी CBI की टीम ने गिरफ्तार किया है। छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ करने वाले इस नर्सिंग कॉलेज घोटाले मामले के सिलसिलेवार कड़ी हम आपको बताएंगे हमारी इस खास रिपोर्ट में। साल दो हज़ार बाईस में नर्सिंग रजिस्ट्रेशन काउंसिल की कार्यशैली पर सवाल उठे। एन एस यू आई ने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। नर्सिंग कॉलेज फर्जी मामले ने तूल पकड़ा और मामला हाई कोर्ट पहुंच गया। दो हज़ार तेईस में ग्वालियर हाई कोर्ट ने मामले की जांच CBI को सौंपी। CBI ने तीन सौ आठ नर्सिंग कॉलेजों की जांच की। एक सौ उनहत्तर कॉलेज सुटेबल और छियासठ अनसुटेबल पाए गए। तिहत्तर में कमियां बताई गईं। CBI रिपोर्ट पर सवाल खड़े हुए। CBI की रिपोर्ट में कागजी पूर्ति वाले कॉलेजों को खरा बताया गया।
दिल्ली CBI को अब जो मध्य प्रदेश के एक सौ उनहत्तर कॉलेज है जिनको सूटेबल शामिल किया था, उनमें से सत्तर से अस्सी कॉलेज ऐसे हैं जो कि सूटेबल तो शामिल कर लिया, CBI की जांच ने अपनी रिपोर्ट में सूटेबल दिखा दिया, लेकिन वास्तविक हकीकत में वो चलाने योग्य नहीं है। उन कॉलेजों की रिपोर्ट और उन कॉलेजों के नाम और इन कॉलेजों में जो दोषी अधिकारी है उनकी जानकारी हम दिल्ली CBI को पहुँचेंगे।
मध्य प्रदेश में हाई कोर्ट के निर्देश के बाद ही नर्सिंग कॉलेज घोटाले मामले की जांच CBI को सौंपी गई थी, लेकिन CBI के जांच अधिकारी ही अब जांच के राडार पर आ गए हैं। इस पूरे मामले में क्या है CBI के वकील संदीप गुप्ता का बयान, आप भी सुनिए। में आएगा
ये भ्रष्टाचार Prevention of Corruption Act amended Act दो हज़ार अठारह की धारा सात आठ नौ दस ग्यारह बारह के अंतर्गत ये मामला कोर्ट में जाएगा। धारा सात रिश्वत लेने वाले पे लगती है और धारा आठ जो व्यक्ति रिश्वत देता है उस वो भी अपराध है, रिश्वत देना भी अपराध है, तो रिश्वत देने वाले पर धारा आठ के अंतर्गत मामला दर्ज किया जाता है।
सर, ये पूरा मामला जब से सामने आया है, नर्सिंग कॉलेज वाला मामला, हाई कोर्ट के निर्देश पर CBI जांच आ, कर रही है, लेकिन आपको लगता है कि इससे कहीं ना कहीं जांच भी प्रभावित होगी और जो छात्र हैं उनका भी भविष्य अटकेगा?
नहीं, यही जांच प्रभावित इसलिए नहीं होगी कि जांच प्रभावित हो रही थी, इसीलिए तो CBI ने अपने ही अधिकारी को पकड़ा ना, ताकि निष्पक्ष जांच हो सके। अगर वो अधिकारी नहीं पकड़ाता तो हम ये कह सकते थे कि जांच प्रभावित हो रही है या प्रभावित करने का प्रयास किया जा रहा है, लेकिन CBI ने अपने ही अधिकारी को पकड़ लिया। इससे अब ये उम्मीद लगती है कि जांच निष्पक्ष होकर सही दिशा में आगे बढ़ेगी।
सर, ये लंबे समय से चल रहा है नर्सिंग कॉलेज में जो गड़बड़ियां हुई हैं, हाई कोर्ट तक ये पूरा मामला पहुंचा था और उसके बाद जांच के निर्देश दिए गए थे। आपको लगता है कि मध्य प्रदेश में बहुत बड़ा स्कैम के तौर पर ये नज़र आता है?
बिल्कुल निश्चित ही बहुत बड़ा स्कैम है ये। और मध्य प्रदेश के अंदर इस तरीके के और भी स्कैम हुए हैं, पेपर लीक स्कैम हुए हैं, व्यापम का स्कैम हुआ है। तो इस तरीके से निश्चित ही ये बहुत बड़ा स्कैम है और हाईकोर्ट की भूमिका इसमें बड़ी अच्छी रही, जिसके कारण ही ये मामला इस अंजाम तक पहुंचा है। और ये जो CBI का कदम है, इससे ऐसा लगता है कि ये और अच्छी दिशा में आगे जाएगा।
मध्य प्रदेश में पाँच सौ से ज़्यादा नर्सिंग कॉलेज संचालित हैं और इनमें से ज़्यादातर कॉलेज ऐसे हैं जिनके पास ना तो खुद का स्ट्रक्चर, ना खुद का अस्पताल, ना फैकल्टी है। और यही वजह रही कि नर्सिंग कॉलेजों की जांच का जिम्मा CBI को मध्य प्रदेश की हाई कोर्ट ने सौंपा था। लेकिन अब ये पूरा का पूरा मामला ही जांच के दायरे में है। जांच और कितनी बढ़ेगी ये अभी कहना मुश्किल है, लेकिन चौबीस मई को हाई कोर्ट में इस पूरे मामले में सुनवाई होना है, जिस पर सभी की नज़रें हैं। लेकिन साल दो हज़ार तेईस चौबीस और साल दो हज़ार चौबीस पच्चीस में नर्सिंग कॉलेजों में जांच के चलते कोई दाखिला नहीं हो पाया है और नर्सिंग के छात्रों का भविष्य अब अधर में लटकता हुआ नजर आ रहा है। लोकमत के लिए भोपाल से अनुराग श्रीवास्तव की रिपोर्ट।